मैं अद्देक्ष जी बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ आपका मैं मानियस सदस एनके प्रमाचंदर जी ने जो कहा और मानियस सदस जो कहा मैं उससे अपनी बात को जोडता हूँ यह बिल जो इंट्रीडियोस हूँ हो रहा है यह अद्देक्ष मौदे बहुत सोची समझी राजनीत के तहत हो रहा है अद्देक्ष मौदे जब लोकतांतिक तरीके से चुनने जाने की पहले से प्रतिक्रेया है तो उसको नॉमिडेट क्यों किया जा रहा है वहीं जहां अन्य धार्मिक जो मसले हैं बॉडीज हैं उनमें कोई गहर ब्रादरी का नहीं आता है मालीजे वक्वोर्ड में गैस मौस्लिम को शामिल करने का आचित क्या बनता है और अध्यक्ष मौदे इतिहास के पन्नों को घर हम पलटें अगर आप जिलादिकारी को सब तागत दे देंगे उन इतिहास के पन्नों को मैं नहीं पलटना चाहता हूँ कि एक जगे पर एक जिलादिकारी मौदे ने क्या किया था उसकी वज़े से आज और आने वाली पीडी तक को भी समना करना पड़ा अध्यक्ष मौदे में मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ और अध्यक्ष मौदे सच्चाई ये है अध्यक्ष मौदे सच्चाई ये है कि भाजपा अपने हताश निराश चंद कटर समर्थों के तुस्टी करण के लिए ये बिल लाने का काम कर रही है अध्यक्ष मौदे आज तो हमारे आपके अधिकार कट रहे हैं मैं याद कि दिए अध्यक्ष मौदे मैंने आप से कहा था कि आप लोग तंद्र के नियाइधीस हैं और मैंने अध्यक्ष मौदे सुना है इस लौबी में कि कुछ अधिकार आपके भी छीने जाने हैं उसके लिए हम लोगों को लड़ना पड़ेगा आपके लिए अध्यक्स के अधिकार अखिलेजी सिर्फ बिपक्स के नहीं है पूरे सदन के है इस तरह के गोल मौल बात आप नहीं कर सकते हो आप नहीं हो अध्यक्स के अधिकार के संड़ेग सकते एक मिट एक मिट एक मिट एक मिट फ्लीच यह इसलिए लाए जारा अध्यक्स मौदे अभी अभी हारे हैं अदेश मोदे अभी अभी हारे हैं और दरसल ये चाहते हैं नो रिकोर्ट में ने जा रहा है आपका खुझ भी रिकोर्ट में ने जा रहा है नाम बलाई से